अब देखें कि ये आप बैठे हुए है बहुत important आपकी meeting चल रही है अब कोई बहुत important meeting चल रही है एक सहाव आए और उन्हें कहा सर कुछ बात करने है बहुत जरूरी बात करने है तो आप इनको बो सकते हैं थोड़ा दर रुख जाईए या बोलते हैं कि हाँ बताओ क्या बा बात बात आईए और ऐसा भी हो सकता है कि आप इंसे बताओ क्या बात है इंटरब के ही होता है बीच में रोकना बीच में कारवियाही को क्योंकि आपका काम कर रहा होगा प्रोसेसिंग कर रहा होगा इस बीच रोकना है या फिर नहीं रोकना है इसे ही हम इंटरब कहते हैं तो इसकी priority है, जहां रखेगा software interrupt भी होते हैं और hardware interrupt भी होते हैं, ठीके जी, अब इसमें आपको समझ देना है, कि सबसे उपर होगा trap, और जो trap है, वो non-maskable है, मतलब जब ये सहाब आएंगे, तो आप पहले इन से बात करेंगे, बाद में आपनी meeting को जानी रखेंगे, इसका म आपका हाता है, RST, 7.5, फिर 6.5, फिर 5.5, बाद में INTI, तो इसका उत्तर जो होगा, वो trap है, ध्यान रखिएगा, जिसको आप थोड़े देर के लिए रोख सकते हैं, लोग जाओ भाई, मुझे पहले ये meeting complete करने तो उसके बाद आपसे बात की जाएगे, या वाक्रो प्रोसेसर बोलेगा, मुझे पहले ये instruction complete करने तो उसके बाद आपको देखते हैं, लेकिन अगर trap आ गया, तो आपको रोखना ही पड़ेगा, पहले trap को handle करना पड़ेगा, बाकी बाद ने हैं, तो trap की highest priority है, बाकी अभी अभी मैंने आपको बताया, 7.5, 6.5, 5. इसके खोड़ा और concept मैं आपको बता देता हूँ, कि जैसे मैंने आपको बताया, maskable interrupt वो होते हैं, जिनको microprocessor ignore कर सकता है, ठीक है साथ हो जाईए, मैं बाद में बाद करता हूँ, ये edge triggered होंगे या level triggered होंगे, और इनको disable भी किया जा सकता है, जैसे INTR हो गया, RST 7.5 हो गया, 6.5 हो गया, 5.5 हो गया, ये सारे maskable interrupt है, 80-85 microprocessor, जब हम non-maskable की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर microprocessor इसको ignore नहीं कर सकता है, इसको disable नहीं कर सकता है, trap non-maskable interrupt है, वही इसका उतर भी है, और इसमें edge trigger, मतलब बोथ level की edge level triggering भी है, और सबसे वड़ी बात यह है, कि जब किशनाती जो बहुत ही critical है, वहाँ पर microprocessor को respond करना ही परता है,